पिता मुलायम सिंह यादव के निधन पर अखलेश यादव भावुक हो गए। अखलेश ने अपने ट्वीट में लिखा मेरे आदर्दिय पिता जी और सब के नेता जी नहीं रहे। पिता पुत्र की जोडी ने कई बार सुर्खियां बटोरी। अखलेश मुलायम के रिस्तों में कई बार उतार चड़ाव देखने को मिला। कुछ मौकों पर अखलेश यादव पिता मुलायम सिंह यादव से नाराज हुए तो कुछ मौकों पर मुलायम सिंह यादव ने बेटे को डांट लगाई। लेकिन पिता पुत्र का प्यार कभी कम नहुआ। वीडियो में 14 साल के डिमपल यादों की मुलाकात लखनों में हुई। इस मुलाकात के थोड़े ही दिनों बाद अखलेश पढ़ाई के लिए उस्ट्रेलिया चले गए। लेकिन वह डिमपल को लेटर लिखते और फोन पर बात करते। अखलेश जब उस्ट्रेलिया से वापस लोटे तो मुलायम सिंग यादो नाराज हो गए। कहा जाता है कि मुलायम अखलेश गिमपल की शादी के खिलाब थे लेकिन अमर सिंग ने मुलायम को समझा कर दोनों की शादी कराई। खबरों के मताबिक वे बेटे अखलेश की शादी लालू प्रसाद यादो की बेटी से कराना चा मुलायम सिं produto यादों ने साधना गुपता के साथ संबंधों को उस वक्त सुविकारा था जब उसी साल अखलेश यादों की मां मालती देवी का निधन हुआ था मा के निधन से अखलेश दुखी थे ऐसे में वह दूसरी मा को स्विकार करने को तैयार नहीं थे क्योंकि वह बिल्कुल नहीं चाहते थे कि साधना गुपता उनकी मा की जगहले अखलेश यादो की बायोग्राफी बदलाओ की लहर में इस घटना का जिक्र किया गया है किताब में बताया गया है कि साधना गुपता को मुलायम सिंग की पत्नी सुईकार करने पर अखलेश यादो अपने पिता से बहुत नाराज थे अखलेश यादो भले ही पिता मुलायम सिंग यादो से नाराज रहे हूँ लेकिन हकीकत यह है कि मुलायम सिंग यादो ने उन्हें अपनी राजनीत का वारिस बना दिया और देश के सबसे बड़े राज्य का मुख्य मंत्री बना दिया अखलेश यादो के प्रती मुलायम सिंग यादो का प्रेम किसी से छीपा नहीं है उन्होंने नन्हें अखलेश की अंगुलियां पकड़ कर सियासत का ककहरा सिखाया 2012 में जब समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश विधान सभा चुनाओं में 224 सीटों पर कबजा जमाया तो मुलायम सिंग यादो ने उत्तर प्रदेश छोड़ने का फैसला लिया और प्रदेश की गर्दी पर बेटे अखलेश की ताज पोशी कर दी हाला कि 2017 विधान सभा चुनाओं आते आते पिता पुत्र के बीच मतभेद की खूब खबरें सामने आई अखलेश यादो ने अप्रत्याशित तरीके से पार्टी पर अपना आधिपत्य अस्थापित कर लिया और पिता को राष्टी पद से हटा दिया उस वक्त कहा गया कि मुलायम सिंग मायूस थे वह चाहते थे कि शिवपाल यादो को पार्टी में सम्मान जनक स्थान मिले हला कि कभी भी मुलायम सिंग यादो ने इस पर खुल कर नहीं बोला सियासी घटनाओं के इतर अखलेश यादो पिता के साथ साय की तर खड़े रहे उनके अंतिम दिनों में अखलेश यादो लगतार मिदानता स्पताल में ही रहे